अट्ठाईस अक्टूबर को जूडो खेल के फाउंडर डॉक्टर जिगरो कानो के जन्मदिवस के अवसर पर विश्व जूडो दिवस मनाते हुए जामुल शिवपुरी के एनीटाइम जूडो क्लब में भी आयोजन किया गया एवं उपस्थित अतिथियों के समक्ष जूडो खेल के दांव पेच प्रस्तुत किए गए। साथ ही डॉक्टर जिगरो कानो के जन्मदिन का केक भी काटा गया। अट्ठाईस अक्टूबर को जूडो खेल के फाउंडर डॉक्टर जिगारो कानो के जन्मदिन के मौके पर विश्व जूडो दिवस मनाते हुए जामुल शिवपुरी के एनी टाइम जूडो क्लब में भी आयोजन किया गया एवं उपस्थित अतिथियों के समक्ष जूडो खेल के दांव पेच प्रस्तुत किए गए। साथ ही डॉक्टर जिगारो कानो के जन्मदिन का केक भी काटा गया। गौरतलब है कि बच्चे जूडो खेल का डेमो दिखा रहे हैं। ये खेल रफ्तार और तकनीक से भरा हुआ होता है, जिसमें कमजोर दिखने वाला इंसान भी हट्टे कट्टे तगड़े इंसान को पलक झपकते ही परास्त कर सकता है। इस खेल को डॉक्टर जिगरो कानो ने सर्वप्रथम विश्व के सामने लाया था। इन्हीं का जन्मदिन अट्ठाईस अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन विशेष पर जामुल के शिवपुरी में एनीटाइम जूडो क्लब के तत्वावधान में कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसे बतौर मुख्य अतिथि जामुल पालिका अध्यक्ष ईश्वर सिंह ठाकुर एवं जामुल के वार्ड पाँच के पार्षद दीपक गुप्ता विशेष तौर पर शामिल रहे। एनीटाइम जूडो क्लब के खिलाड़ियों द्वारा पुष्प गुच्छ देकर अतिथियों का स्वागत सत्कार किया गया। इनके साथ जूडो खेल के अंतर्राष्ट्रीय रेफरी शेख शरीफ एवं किरण शर्मा भी उपस्थित हुए, जिन्होंने मुख्य अतिथियों को इस क्लब के बच्चों के द्वारा हासिल की गई उपलब्धियों के बारे में बताया एवं अतिथियों ने बच्चों के हुनर को बहुत ही बारीकी से देखा और इस हुनर की जमकर तारीफ भी की। एनीटाइम जूडो क्लब में आने वाले बच्चों को इतना हुनरमंद बनाने में यहां के प्रशिक्षक लोकेश निर्मलकर, सुदर्शन निर्मलकर, दीपक कुमार, ओम जंघेल एवं दिव्य चौधरी के दिन रात की मेहनत शामिल है। और आज सिर्फ जिला और प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश में जूडो खेल को लेकर जामुल का नाम पहचाना जा रहा है। इस क्लब के खिलाड़ियों ने हाल ही फिलहाल में प्रदेश और राष्ट्रीय स्तर पर कई मेडल हासिल भी किए हैं, जिसे कार्यक्रम के दौरान मुख्य अतिथियों के कर कमलों से एक बार पुनः खिलाड़ियों को पहनाए गए। साथ ही शर्ट का वितरण भी किया गया। कार्यक्रम के अंतिम कड़ी के रूप में जूडो खेल के फाउंडर डॉक्टर जिगरो कानो के जन्मदिन का केक अतिथियों एवं क्लब के खिलाड़ियों के बीच काटा गया। तत्पश्चात अतिथियों ने अपने उद्बोधन में एनीटाइम जूडो क्लब के खिलाड़ियों की प्रशंसा करते हुए आने वाले समय में उन्हें हर संभव मदद करने की बातें कही। वहीं जूडो क्लब के प्रशिक्षक लोकेश निर्मल अपने कार्यक्रम की जानकारी उपलब्ध कराई। साथ ही राष्ट्रीय प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले एक खिलाड़ी ने अपना अनुभव साझा किया।
सबसे पहले वर्ल्ड जूडो डे <clears throat> की समस्त जो यहाँ के खिलाड़ी हैं उनको बधाई, क्योंकि कहीं ना कहीं जामुल के बच्चे हमारे डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल खेल के आ रहे हैं, तो जामुल का नाम रोशन हो रहा है। और इन सब के पीछे जो इनके शिक्षक हैं, जो इनके गुरु हैं, जिन्होंने <clears throat> इस जूडो को जामुल में लाया है, बधाई के पात्र वो है। लोकेश निर्मलकर हैं, खान साहब हैं, किरण, हाँ, तो इन लोग इसके प्रणेता है जिनके मार्फत से आज जामुल में इतने बच्चे आ रहे हैं जूडो में। और ये जो क्लब है नगर पालिका में जब मांग किया गया तो हमारे अध्यक्ष महोदय ने तत्काल उपलब्ध कराया, क्योंकि खेल और खिलाड़ी जब तक के एक्टिव नहीं रहेंगे तब तक के कोई चीज़ उपलब्धि हासिल नहीं होती है। और आज ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि हमारे जो सामने बच्चे बैठे हैं ये नेशनल <clears throat> level पे इनाम जीत के आ रहे हैं। तो मैं इस मंच के मार्फत से, आपके चैनल के मार्फत से उन समस्त बच्चों को बधाई देता हूँ। साथ ही साथ ये आश्वासन देता हूँ कि हमसे नगर पालिका से जब भी जो भी सहयोग होगा यथासंभव किया जाएगा।
सबसे पहले मैं आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाइयाँ। चूँकि आज विश्व जूडो दिवस है, इसकी भी पूरी जामुल की जनता को और मेरे पूरे यहाँ के जितने बच्चे हैं खेलने वाला जूडो खेलने, इनको सबको ढेर सारी बधाइयाँ। ये जामुल के लिए बड़ी उपलब्धि है कि हमारे जामुल नगर में एक समय में जूडो का नामो निशान नहीं था और हमारे बनने के कुछ ही महीनों बाद यहाँ जो लोकेश निर्मलकर है और खान साहब हैं जो ये पुलिस विभाग में हैं, इन्होंने इनकी कठिन परिश्रम और इनका एक जामुल में जूडो को लाने में इनकी बहुत बड़ी योगदान है। इन्होंने आकर मेरे से बात किया कि ऐसा ऐसा बात है, हमको जूडो को यहाँ अच्छे रूप में लाना है और एक पहल करनी है। तत्काल हमने जामुल नगर पालिका के द्वारा ये मैदान में जो भवन बना है, ये बच्चों के लिए तुरंत आदेश किया कि इनको दिया जाए और इनको खेलने की सुविधा दी जाए। और लगातार इनका प्रयास रहा कि आज जामुल के बच्चे नेशनल, स्टेट, इंटरनेशनल लेवल पे जा रहे हैं। ये जामुल के हर एक लोगों के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। मैं इस मंच के माध्यम से इनके पूरे जो टीचर हैं, खान साहब हैं, लोकेश भाई, उनकी पूरी टीम और को बधाई देना चाहूँगा कि ऐसे आयोजन करके हमारे जामुल का जो नाम और गौरव जो बढ़ रहा है पूरे भारतवर्ष में, इसके लिए हम ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं और चाहेंगे खेल के माध्यम से जितनी जो सहयोग हो सके बच्चों के लिए। हम चूंकि मैं भी एक स्पोर्ट्समैन रहा हूँ, मेरा खेल कबड्डी रहा है, तो खेल की भावना जो होती है वो मेरे रग रग में बसा है और मैं चाहता हूं कि मेरे जामुल के बच्चों में जो खेल की भावना है उसको जागृत करूं। आने वाले इनके भविष्य को उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं इनके सहयोग में तत्पर हूं।
आज वर्ल्ड जूडो डे है। ये वर्ल्ड जूडो डे जो है ये आ, प्रोफेसर जिगारो कानो जो कि जूडो के फाउंडर हैं, उनके जन्म दिन के आ, जो दिन है उस दिन को हम वर्ल्ड जूडो डे के नाम से सेलिब्रेट करते हैं।
जो आज क्लब है ये जामुल में स्थापना जब हुआ था उस समय जामुल का नाम इस पटल पे नहीं दिखता था। आज क्लब में बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पटल पर अपना छवि बिखेर रहे हैं। कैसे संभव हो पाया, कितनी मेहनत करनी पड़ी?
इसके पीछे मेहनत तो काफ़ी है यहाँ के कोचेस की और बच्चों की, और मैं पेरेंट्स को भी इसका श्रेय देना चाहूँगी क्योंकि पेरेंट्स अगर अपने बच्चों को इस तरह से भेजेंगे नहीं तब तक ये पॉसिबल नहीं है। दूसरा, बच्चों ने भी बहुत मेहनत की है। हर साल मैं बच्चों में जब भी यहाँ आती हूँ हर साल बच्चों में देखती हूँ कि इम्प्रूवमेंट ही देखती हूँ हर साल, और इसका श्रेय मैं दूंगी यहाँ के कोचेस को। कोचेस जो है हर साल बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं और हर साल अच्छे से अच्छा प्लेयर तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। ये उनके लिए बहुत ही गर्व की बात है कि उनके बच्चे जो है राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पे जाकर के मेडल जीत रहे हैं।
आज हमारे यहाँ जूडो का वर्ल्ड जूडो डे मनाया गया है, जिसमें नगर पालिका अध्यक्ष दीपक गुप्ता, पार्षद वार्ड नंबर पाँच, ये दोनों उपस्थित हुए थे। और हमारे बच्चे ने बहुत सारे उपलब्धियाँ प्राप्त की है। C B S E national में सिल्वर मेडल लाई है और कई बच्चों ने स्टेट में गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल, इस टाइप की हमारी उपलब्धियाँ हैं। आगे भी चल के हम अच्छा कुछ करेंगे। हमारी मेहनत बहुत अच्छी सफल हुई है। हमारे और भी बड़े कोच जैसे शेख शरीफ सिपाही, किरण सिपाही, इन लोग की सब सब मिल के हम एक जामुल में शिवपुरी में क्लब चला रहे हैं। उसमें और भी आगे हम अच्छी उपलब्धियां लाएंगे। हमारे बच्चे अभी भी बहुत अच्छी उपलब्धियां लाई हुए हैं।
आपका नाम और परिचय बता दीजिए।
मेरा नाम Lokesh Nirmalkar, any time judo club coach.
मुझे दो साल हो गया जूडो करते हुए और अभी मेरा state C B S E national था अक्टूबर में, तो उसमें मेरा सिल्वर आया है। मेरे कोचेस को और मेरे पेरेंट्स को जो मुझे सपोर्ट किए हैं उन्हें। मेरी मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था कि मुझे मेरा मेडल आएगा और बाकी तो अपने से होता है कि खेलना। अगर प्रैक्टिस अच्छी है तो रहेगा, वरना वो अपने पे डिपेंड रहता है कि हमें कैसे खेलना है करके। कोचेस का रहता है बट उन पे भी कुछ नहीं रहता कि बच्चा अगर मैट पे जा रहा है तो वो उस पे बात उस बच्चे पे रहता है कि उसे कैसे खेलना है। टेक्निकल सपोर्ट अच्छा था और।
आज एनीटाइम जूडो क्लब के प्रशिक्षकों की कड़ी मेहनत का ही नतीजा है कि जामुल क्षेत्र के बच्चे विश्व पटल पर अपनी छाप छोड़ते नजर आ रहे हैं और इसमें अंतर्राष्ट्रीय रेफरी शेख शरीफ और किरण शर्मा का भी अविस्मरणीय योगदान शामिल है। Anytime judo club Shivpuri Jamul के खिलाड़ियों की सफलता पर chattisgarh जूडो क्लब के अध्यक्ष अरुण द्विवेदी एवं सचिव एस आर सोनी ने बधाइयां एवं शुभकामनाएं देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की है। A C N news के लिए संतोष शर्मा की report.